अभी साम के चार बजने वाल है और हम देख सकते हैं बाबू मेरा दोस्त तीनों लोग रेडियो चुके हैं आज क्योंकि छट है तो आप सभी को सबसे पहले चट पूजा की हार देख सोफ कामना है मेरे और मेरे परिवार के तरफ से सबसे पहले अपने गाउं में जो छट घा सबसे पहले चलते हैं अपने गाउं के तलाब पर आ चुके हैं और इधर देखेंगे तो कुछ छट मईया बनी हुई है हमारी मम्मी उधर ही बैठती है तो फाडवा भी लेका है चलो थोड़ा बहुत वहां पर छट मईया का कुछ लोगों बना देते हैं वहां पर मिट्ट सब्सक्राइब करें तो चलो गाइं अभी हम हाटा पहुंच चुके हैं शटगाड का में गेट है इसके अंदर जाना है बेकर में साब को दिखाते हैं सीथे शटगाड के पस्तल में पहुंचते हैं कि अब जाने के तक च तक में तरह को अब आज़ाय थे भी अब चट गाट पहाट पहां चुके तो चलो पूरा आच यह तरह के चारो तरफ का सीन दिखाते हूं भूम करके चल करके करि отправ करने सा करके हम पारत है की में करफिट्रम आप क दा शिर्धर så कि आए कर का किर दिखाता हूँ तक कि भैक्त भगवट्र में मत कृक्वेश सब्सद्रीटोन कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो हip आप जलो काइस फाली में आप चट गाट से बाहर कर चुके हैं अभार मेरे स्टारा शेपुट्र कि घर सिद्ह आप ऌसके। तो चलो गाइस वाइनली हम लोग छट घाट से देदी घर पे आ चुके हैं और यह हमारी प्यारी बहन है सबको नमस्कार छट पुजा के हर्दिक सुक्राम नहीं आप सभी लोग को आशिरबाद तो चलो दोस्तों अभी टाइम है तो चलो यह देते हैं पती के लिए यह रहा एक पाइट का कपड़ा तो यह भी लीजिए और छोटी सी रकम यह भेट भी लीजिए तो चलो दोस्तों फानली हमने गिफ्ट दे दिया अब इनका आशिरबाद लेते हैं और घर चलते के तो जिसे दोस्तों आप भी खुश रही है और सभी दोस्तों को छट पूजा के हार दिखादी सुख कबना है अब सिद्धे घर निकलेंगे छट घाट के रास्ते से होते हो घर जा रहे तो अमने सोचा रुक के आपको नाइट भी भी दिखा दे थे खौजा है और चलते हैंगे टे को बड़ देगा घर भी ठोजा रहेंगे जोगी एवो खिखा दूप अमनेया मोट्टब देग के तो हे गाइस गुड बॉनिंग आज है दूसरा दिन और कल रात को मैं काफी लेट से घर पहुंचा था और वीडियो रिट करने में करीब करीब दो बज गये थे तो मैं लेट से सो के उठाओं और छट घाट पर नहीं जा सका तो खेर इस ब्लॉग को मैं यहीं पेंट करता हू